नमस्कार दोस्तों, Nilam Garden Tips में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं गुड़हल प्लांट लाई हूँ जो मल्टी कलर का है और इसको मैं आज repotting करने जा रही हूँ। समर आ गया है, इसमें आज repotting करना ज़रूरी होता है। बहुत सारा इसमें जड़ भर गया है। जैसे दो तीन साल से आपका पौधा एक ही प्लांट में, एक ही गमला में रहता है तो आपको बहुत दिक्कत करता है। तो बहुत ज़्यादा इसमें जड़ आ गया है। जैसे आप देख सकते हैं कि ये इसका बहुत ज़्यादा सोलह इंच का पॉट है और इसमें देखिए कि कितना सारा जड़ इसमें रूट बॉन्डिंग हो गया है, जो ज़्यादा जड़ के कारण इसमें विकास पूरा नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, जैसे ही फरवरी आता है तो आप गुड़हल में काम करना ज़रूरी समझिए, क्योंकि इसका प्रूनिंग करना, कटिंग करना, आपका ग्राफ्टिंग करना, ये बहुत ज़्यादा अच्छा समय अभी है। तो अभी इसको आप कर सकते हैं। तो मैं आज इसको निकालूंगी और निकालने के बाद ट्रांसफ़र करूंगी। बहुत सारा ऐसा जैसे तीन चार साल से एक ही गमला में रहने के कारण इसका देखिए कि इस तरह से जड़ हो गया है। और इसका हाइट देखिए दोस्तों कि हाइट इसका कितना है, बहुत ज़्यादा हाइट है। ये लगता है कि तीन फीट से ज़्यादा का है। तो दोस्तों, अगर प्लांट ऐसा हो जाए तो इसे repotting करना ज़रूरी होता है समर में, ताकि आपको भर गर्मी भर बरसात आपको पूरा ठंड तक आपका फ्लावरिंग होते रहे। मैं इससे अभी तक फूल पाते रही हूँ दोस्तों, लेकिन मैं एक माह हो गया इसको मैं प्रूनिंग हार्डली की थी जो। तो इसमें जब भी आप प्रूनिंग करें तो इसको मिट्टी को सूखने दें और ये आसानी से फिर निकल जाता है। तो देखिए दोस्तों, मैं इसको निकाल कर बता रही हूँ आप कौन सा मिलाएंगे ताकि हमें बहुत अच्छी ग्रोथ मिले। तो प्रूनिंग करना अभी पौधा में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है समर में, जो भी आप पौधा रखे हैं। तो देखिए कि मैं प्रूनिंग करने के बाद कितना इसमें ब्रांच आया है और एक कलर ऊपर भी आगे मैं की हूँ, जैसे पहले से दो कलर है, एक ग्राफ्टिंग मैं यहाँ से की थी दोस्तों, यहाँ से, और ये पूरा कलर पीला कलर का हो गया है और ऊपर गुलाबी कलर का है और फिर ऊपर मैं रेड कर दी हूँ। तो दोस्तों ये तीन कलर का हो गया। मेरे पास तो बहुत सारा ऐसा प्लांट मैं बनाई हूँ। अभी ग्राफ्टिंग का भी बहुत अच्छा सीजन है। तो दोस्तों जैसे यहाँ देख रहे हैं कि मैं इसे अभी निकाल कर बताती हूँ कि मैं इसमें कैसे कैसे क्या करती हूँ। तो सबसे पहले देखिए कि यहाँ मैं इसको निकालने की कोशिश कर रही हूँ। तो दोस्तों इसको निकालने के क्रम में मेरा गमला भी टूट गया, जैसे नीचे से पहले से थोड़ा टूटा हुआ था, इसलिए देखिए कि ये पूरी तरह से ही टूट चुका है। तो मैं दूसरा गमला में इसे repotting करूंगी, क्योंकि उठाने के क्रम में इसका जो सीमेंट का था वो इसका पेंदी जो है इस तरह से टूट चुका है। तो मैं दूसरा गमला इसे बदल दूंगी। तो दोस्तों देखिए पूरा तरह से इसमें जड़ आया है।
देखिए कि पूरा तरह से इसमें कितना ज़्यादा जड़ इसमें भराया है। और ये चार साल से एक ही गमला में था दोस्तों, तो मैं इसको इस तरह से पलट कर निकाल रही थी, इसी के क्रम में ये टूट चुका है। जैसे पहले से कुछ पहले से थोड़ा सा टूटा हुआ था, तो मैं सोची कि इसको गमला ही मैं अब चेंज कर देती हूँ। जैसे देखिए कि कितना ज़्यादा इसमें जड़ रूट बॉन्डिंग कर दिया है। तो इसको अगर ऐसा हो जाए तो इसको पहले फ्रेश करना है। देखिए कि यहाँ कितना ज़्यादा जड़ है, बहुत सारा जड़, ग्रोथ नहीं हो रही थी। तो इस तरह से जब हो जाए तो आप इसको पूरा तरह से इसको कट करें और थोड़ा मिट्टी को हटाएं। तो मैं इसको मिट्टी को हटाकर बताती हूँ। तो जैसे देखिए दोस्तों कि कितना सारा इसमें रूट बॉन्डिंग हुआ था, बहुत सारा इसमें देखिए कि पूरी तरह से ये कैप्चर कर लिया है इतना सारा। तो इसको मैं कट करके हटा दूंगी। अब मेन रूट आपको नहीं हटाना है, तो इस तरह से इसको हटा देना है। और इसी तरह से दूसरा गमला बस इतना ही काटना है आपको, अब मेन जड़ी सब नहीं काटनी है। तो दोस्तों देखिए मैं दूसरा गमला ले ली हूँ और यहाँ एक हॉल है और इस पर इसी तरह से ढिकरी को बिठा देनी है। उसके बाद आप थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा टुकड़ा भी ऐसे करके डाल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से डालने के बाद थोड़ा सा नीचे आप कंकड़ पत्थर भी डाल सकते हैं, रेत भी डाल सकते हैं। तो मैं थोड़ी सी इसमें इस तरह से मैं डालकर बताती हूँ कि कैसे मैं इसको। तो यहाँ मैं यहाँ पर थोड़ा सा मिट्टी को अंदर डाल दी हूँ दोस्तों। और यहाँ जैसे देखिए कि मैं नॉर्मल गार्डन सॉइल पचास परसेंट ली हूँ और यहाँ कुछ जो खाद है जो मैं ली हूँ, जो यहाँ काऊ डंग है दोस्तों, ये काऊ डंग है, यहाँ नीम खली है, यहाँ चाय की पत्ती है यूज किया हुआ, यहाँ लकड़ी के राख है और ये डी ए पी थोड़ा सा है। तो हमें इसको क्या करना है कि इसको आपको बीस परसेंट लेना है और थोड़ा सा एक मुट्ठी इसको लेना है, लकड़ी की जो राख है उसको एक चुटकी लेना है, एक मुट्ठी नहीं दोस्तों सॉरी, इतना सा। और इसको नीम खली एक मुट्ठी लेना है। ये आपको फंगस नहीं लगने देता है और इससे बहुत अच्छा ग्रोथ भी होती है। और जैसे यूज किया हुआ चाय की पत्ती है तो इससे फ्लावर के साइज भी बढ़ेगा, सॉइल भी एसिडिक होता है। डी ए पी ग्रोथ बढ़ने में बहुत मदद करता है, जो आपको नाइट्रोजन दे देता है। काउ डंग भी नाइट्रोजन का सोर्स बहुत अच्छा है, इसमें बहुत अच्छा सोर्स होता है पौधा को उगाने में। और इससे लकड़ी के राख में कैल्शियम, फास्फोरस सब चीज़ मिल जाता है, तो ये बहुत अच्छा फंगिसाइड भी है और इसमें आपको कैल्शियम का मात्रा भी मिल जाता है। तो इसे हमें सब फेंट लेनी है दोस्तों।
तो जैसे इसे हमें फेंट लेनी है, ऐसे लकड़ी की राख की थोड़ा सा हम रख लेते हैं। ऐसो फेंटने के बाद आपको जितना आपको लगे कि सेंटर में हमें पौधा बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है, तो इसको अनुसार आपको करनी है। तो देखिए कि यहाँ मैं इसे इस तरह से निकाल दी हूँ और इस तरह से मैं इसमें बिठाऊंगी। तो दोस्तों देखिए कि एडजस्ट कैसे हो रहा है। तो बहुत ज़्यादा इसमें जड़ था तो ये एडजस्ट करने में दिक्कत होती है। इतना सारा देखिए कि मैं इतना सारा इसे निकाली हूँ। तो इस तरह बिठाने के बाद आपको जितना आप मिट्टी ला रखे हैं उसको आप फिल कर दें। इस तरह से आप मिट्टी को डाल दें और डालने के बाद इसमें आपको थोड़ा सा इस तरह से प्रेस करना ज़रूरी रहता है, जो पौधा को सेंटर में बिठाना होता है। तो इस तरह से दबा दे थोड़ा सा दोस्तों। तो ये बहुत हाइट में बड़ा है, इसलिए इसे थोड़ा सा मैं नीचे में डाली हूँ कि लंबा जो प्लांट होता है उसको गहराई चाहिए, नहीं तो ये उलट जाता है आंधी तूफान में। तो इस तरह से मैं सोलह इंच का पॉट में लगाई हूँ। तो दोस्तों इस तरह से देखिए कि मैं पूरी तरह से इसमें मिट्टी को डाल दी हूँ। अब इसमें भरपूर पानी देनी है। अब पानी देने के बाद इसको थोड़ा सा छाँव में रखना है दो तीन दिन के लिए, क्योंकि बहुत सारा जड़ कट गया है। तो ज़्यादा जड़, एक्स्ट्रा जड़ जब कट जाती है दोस्तों, इतना सारा जड़ कट गया है, तो इसको थोड़ा सा छाँव में ही रखे तो बहुत अच्छा होगा। तो इसको अब क्या करना है कि भरपूर इसमें पानी देनी है। तो पानी इतना दे कि आपको पूरा नीचे की ओर से निकल जाए। तो देखिए दोस्तों यहाँ मैं पानी डाल दी हूँ। अब इसको पूरा गर्मी, पूरा सर्दी, पूरा ग्रोथ बढ़ने के लिए मैं कोई कोई ऐसा फर्टिलाइज़र नहीं दी हूँ ताकि इसमें कोई स्ट्रेस में जाए। लेकिन हाँ, जड़ कटने के बाद थोड़ा सा स्ट्रेस में चल जाता है, इसलिए इसे थोड़ा सा धूप से बचा कर रखना है। बस दो तीन दिन के लिए धूप से बचा कर रखे तो ये बहुत अच्छा अपना स्वस्थ रहेगा। और देखिए कि पानी सब नीचे की ओर चल गई है। तो वेल ड्राइन सॉइल बनाना बहुत अच्छा होता है और बहुत ज़रूरी भी रहता है, नहीं तो आपका रूट जो होता है वो गड़बड़ाने लगता है, सड़ने लगता है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें दोस्तों। तो फिर मिलते हैं। जैसे देखिए कि मैं सभी प्लांट को प्रूनिंग अभी की हूँ बहुत ज़्यादा, तो अभी समर में प्रूनिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इस तरह से अगर आपका प्लांट हो जाए तो आप इस तरह से करें ताकि आपको भर गर्मी भर बरसात आपको ठंड तक फूल एवरग्रीन ये प्लांट है।